हर दोई के संडीला बस 10 पर ट्रक से टकरा कर DCM ट्रांसफर से टकरा गई जिस से DCM में आग लग गई आप से करीब 20 लाग की दवाएं वो अन्य समान जल कर खाक हो गया चालक परिचालक ने किसी तरह से कूत कर जान बचाई हाथसे की पूरी घटना CCTV कैमरे में कैद हो गई है संडीला बस अड़ा चुराहे पर हुई भीशन हाथसे में ट्रांसफर से टकरा कर दवाओ से भी भरी DCM जल कर खाक हो गई है दरसल हरी दवार के दो ट्रांसपोर्ट से दवाए और बैचरी पैनल लेकर लखनव जा रही DCM बिती राद संडीला बस अड़े पर एक ट्रक से टकरा गई जिसके बाद अन्यंत्रित हुई DCM पास में लगे ट्रांसफार्मल से टकरा कर पलट गई इसी बीच DCM का डीजल टेंक फट गया और चिंगारी से आग लगे चोकी पर मुझोद पूलिस कर्मियों ने DCM में फसे चालक परी चालक को बाहर निकाल कर फाइल बिगेट को सूचना दी मोके पर जब तक फाइल बिगेट पहुचकर आग पर काबू पाती तब तक DCM पूरी तरह से चल कर राख हो गया आग से DCM में भरी करीब 11 लाग की दवाएं 9 लाग की बैटरी पैनल जल कर खाक हो गई है आग बुजाने की कोशिश में जुल से बदाईयों निवासी चालक परदीप वह परी चालक अनेश को पुलिस ने CHC पर भरती करवाया है वहीं दूसरे ट्रक को कबजे में लेकर चालक को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है हर दोई से समधाता शाहिद अली की रिपोर्ट पर चालक के बज़े से गाड़ी में आग लगगी और पूरा माल जलके राख हो गया लगब कितने का माल था? माल इसमें 20 लाख रुपय के सम्धिंग माल था आट 9 लाख रुपय के बैटरे थे और 11 लाख रुपय की दवाई थी आट 9 लाख रुपय के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद